ये सीरीज बिल्कुल अभी आई है और ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। वैसे हमारा कंटेंट 3D animation का नहीं है, लेकिन फिर भी हम इस सीरीज को कर रहे हैं क्योंकि इसकी स्टोरी लाइन और ग्राफिक्स बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं और उन्हें देखकर मैं खुद को इस सीरीज को explain करने से रोक नहीं पाया। ये एक ऐसे वर्ल्ड की कहानी है जहां अचानक से डीमन अपीयर हुए। हालांकि एक ग्रुप जो कि उन डीमंस को रोकता है और साथ ही वो ध्यान रखता है कि बाकी लोगों को उन डीमंस के बारे में पता ना चले और इसके लिए उनकी याददाश्त को मिटा दिया जाता है। हालांकि उन डीमंस से मिलने से पहले हम इस कहानी की मेन कैरेक्टर शाओ से मिलते हैं। शाओ हमारी तरह एक नॉर्मल बच्चा है और अभी उसकी उम्र बहुत छोटी है। हालांकि उसे दूसरे प्लेनेट देखने में बहुत मजा आता है, इस वजह से वो अक्सर अपने घर की छत पर जाकर दूरबीन से दूसरे प्लेनेट को देखता है। आज भी मौसम साफ होने की वजह से वो चांद को देख रहा था, लेकिन उसी दौरान अचानक से ही उसे एक बहुत ही बड़ा स्टैचू दिखाई देता है। ये स्टैचू अर्थ पर नहीं था और उसे देखते ही वो किसी अलग रियल में फंस जाता है, जहां उसे एक बहुत ही तेज रोशनी दिखाई देती है, जिसकी वजह से उसकी आंखें गोल्डन कलर में चमकने लगी थी। इस चीज को वो संभाल नहीं पा रहा था क्योंकि उसकी आंखों में उसे बहुत जलन हो रही थी। वो जोर से चिल्लाता है और फिर सीन अचानक से कुछ साल बाद पर शिफ्ट हो जाता है। हम देखते हैं कि श्याओ की आंखों पर पट्टी थी क्योंकि उस इंसिडेंट के बाद उसने अपनी आंखें नहीं खोली और सभी को लगता है कि अब वो अंधा है। हालांकि अभी वो रोड क्रॉस करने के लिए खड़ा हुआ था, जहां सभी लोग उसे देख रहे थे और कह रहे थे कि कोई इसे रोको वरना कोई इसे गाड़ी ठोक देगी। हालांकि तभी एक छोटी बच्ची उससे पूछती है कि भैया मैं आपकी मदद करूं। श्याओ उसे thanks कहता है और बाद में वो उससे रोड क्रॉस करवाता है। यहाँ वो उस छोटी बच्ची को रोड क्रॉस करा रहा था। असल में उस इंसिडेंट के बाद श्याओ को सारी चीजें समझ में आती है, स्पिरिचुअली सभी चीजों को सेंस कर पाता है, लेकिन इस चीज के बारे में किसी को उसने बताया नहीं है। हालांकि यहाँ पर श्याओ अभी अपने घर की तरफ जा रहा था। रास्ते में सभी लोग उसे जानते हैं। श्याओ इतना हैंडसम है कि जो लड़कियां उसे देखती हैं उनको उस पर क्रश आ जाता है। हालांकि एक अंकल मतलब एक शॉप ओनर उन लड़कियों को बताते हैं कि जब श्याओ छोटा था तो वो अपने घर की छत से गिर गया, जिसके बाद उसकी आंखें खराब हो गई। वैसे अभी घर जाते वक्त बाकी लोग जब उसके बारे में बात कर रहे थे तो हमें जानने को भी मिलता है कि अभी वो अपनी आंटी के साथ रहता है और उसके पेरेंट्स भी बचपन में उसे छोड़कर जा चुके हैं। लेकिन उसकी आंटी बहुत अच्छी है क्योंकि वो उसका और उसके छोटे भाई का ख्याल रखती हैं और साथ ही खुद पैसे भी कमाती हैं क्योंकि उनकी भी हस्बैंड नहीं है। हालांकि अब श्याओ अपने घर पहुंचता है जहां अभी वो सामान लेकर आया था। इस वजह से उसकी आंटी उसे खाना देते हुए कह रही थी कि तुम्हें इस तरह से पैसे वेस्ट करने की जरूरत नहीं, ये पैसे तुम्हें कंपनसेशन के तौर पर सिर्फ कॉलेज के लिए मिलते हैं और वैसे भी इतना तो काम मैं कर लेती हूँ कि तुम्हारा और जीयू जो कि श्याओ का छोटा भाई है उसका ख्याल रख सकूं। हालांकि तभी जीयू वहाँ आता है और श्याओ को एक सनग्लास देता है और कहता है कि इसे पहन के तुम ज्यादा कूल लगोगे। वैसे तभी आंटी बताती हैं कि श्याओ जब मार्केट गया हुआ था तभी डॉक्टर उससे मिलने के लिए आए हैं और वो भी अभी इसका इंतजार कर रहे हैं। असल में जब श्याओ की आंखें गई थी तब से ही उसका इलाज चल रहा है। बस कमाल की बात यह है कि जब श्याओ की डॉक्टर से मिलता है तो डॉक्टर बताते हैं कि उसका जो पुराने डॉक्टर थे उनका ट्रांसफर हो चुका है और अब वो ही श्याओ का इलाज करेंगे। ये शॉकिंग बात थी क्योंकि बचपन से लेकर एक ही डॉक्टर ने श्याओ का इलाज किया था और इससे भी ज्यादा शॉकिंग बात ये थी कि अभी ये पहला कुछ नॉर्मल क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे कि क्या श्याओ को आंखों में इचिंग होती है और बाकी सारी नॉर्मल चीजें। लेकिन जब श्याओ इनका जवाब देता है तो इसके बाद वो पूछता है कि क्या श्याओ को अभी सपने दिखाई देते हैं। अब इस चीज पर श्याओ जवाब दे इससे पहले ही वो कुछ सोचने लगता है, जिसके साथ हमें बताया जाता है कि आज से सौ साल पहले इस पूरे वर्ल्ड पर एक मिस्टीरियस फॉग फैलना शुरू हुआ था, जिसके बाद बड़े बड़े देश अपने आप ही खत्म होते जा रहे थे। आखिर में डेक्साई नाम की जगह पर आकर ये फॉग रुक गया। वहाँ वो फॉग फैला नहीं था, मतलब वहाँ इंसान अभी जिंदा थे। और ये वही जगह है जहाँ पर शियाओ रहता है। ये जगह वैसे तो बहुत बड़ी है, लेकिन कमाल की बात ये थी कि पूरी धरती पर सिर्फ इतनी जगह बची हुई थी। और उससे भी ज्यादा कमाल की बात ये कि बाकी लोगों को इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। शाओ हमें बताता है कि किसी ने ये क्वेश्चन नहीं किया कि आखिर ये फॉग आई कहाँ से। हालांकि अभी उस डॉक्टर का सवाल था कि क्या शाओ को अभी अपने सपने दिखाई देते हैं। इस पर शाओ झूठ कहता है। वो बोलता है कि हाँ, उसने बचपन में जो किताबें पढ़ी थी उनमें से जो उड़ने वाले घोड़े हुआ करते थे वही उसे दिखाई देते हैं। ये सुनकर डॉक्टर सही वाले बॉक्स पर टिक लगाता है, लेकिन उसके बाद वो पूछता है कि क्या श्याओ भगवान में विश्वास रखता है, जो सुनकर श्याओ थोड़ा सा सोचता है और बोलता है कि नहीं, वो भगवान को नहीं मानता। हालांकि ये बात अंदर ही अंदर वो खुद जानता था कि जिस स्टैचू को उसने बचपन में देखा था, वो कहता है कि सौ साल पहले जब फॉग फैली थी तब के बाद से बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट रिकॉर्ड हुए हैं जहां लोग कहते हैं कि उन्होंने मॉन्स्टर्स को देखा, लेकिन श्याओ बोलता है कि अभी तक उनका कोई प्रूफ नहीं मिला है, इसलिए उसके हिसाब से वो सिर्फ एक कहानी है। जिसके बाद डॉक्टर एक और बॉक्स में टिक लगाता है, मतलब उसके हिसाब से श्याओ बिल्कुल परफेक्ट है। वो डीमन इस वक्त एक मामूली ह्यूमन पर हमला कर रहा था और उसे जान से मारने वाला था, लेकिन इतने में एक लड़की वहाँ अपनी तलवार लेकर पहुंचती है और उस डीमन पर हमला कर उसे जान से खत्म कर देती है। यहाँ उसने और भी डीमंस को हराया था, इसलिए वो तुरंत अपनी टीम को कॉल करते हुए बताती कि इस तरफ की केव पूरी तरह से साफ हो चुकी है। वहाँ दूसरी तरफ उसने जिन्हें फोन किया था वो दोनों लोग थे और वो दूसरे इलाके में जहाँ अभी उनके सामने बहुत सारे डीमंस हैं। और फिर इसके बाद कूल तरीके से इन लोगों को भी डीमन से फाइट करना शुरू होती है, जिसके बाद हमें बताया जाता है कि इनकी फाइट में अभी और भी कई मेंबर्स हैं और इन लोगों के पास कुछ अलग अलग पावर्स भी हैं और साथ ही हाई टेक्नोलॉजी वाली गन्स भी हैं। वैसे अभी इन्हें यहाँ एक आदमी दूसरी जगह सीसीटीवी से देखते हुए इन डीमंस की लोकेशन के बारे में बता रहा था। इस तरह के सारे डीमंस को खत्म करने के बाद हम उनके एक दूसरे मेंबर को देखते हैं। उसकी एज थोड़ी सी ज्यादा है, इस वजह से उसके रिफ्लेक्स इतने अच्छे नहीं है, लेकिन अभी वो उन डीमन के पीछे भाग रहा था। ये बिल्डिंग जिसमें वो डीमन थे वो बिल्डिंग बहुत ही ज्यादा बड़ी है और वो डीमंस ऊपर की तरफ भाग रहे थे, इसलिए उन्हें थोड़ी परेशानी हो रही थी। हालांकि तभी वो पहले वाली लड़की वहाँ आते हुए उन सभी डीमंस को बहुत ही स्पीड में खत्म कर देती है। और अब जब ये लोग सभी डीमंस को हरा देते हैं तो उसके बाद हमें यहाँ इस बिल्डिंग में फंसे कुछ वर्कर्स को दिखाया जाता है जो कि उन डीमंस की वजह से बहुत ही ज्यादा डरे हुए थे। लेकिन तभी ये लोग एक मैजिकल बेल रिंग करते हैं, जिसके बाद उसकी आवाज सुनते ही वो लोग सब कुछ भूल चुके थे और फिर अब ये अनाउंस करते हैं कि इनका मिशन पूरा हो चुका है। तभी उसी दौरान दूसरी तरफ हम वहाँ उस डॉक्टर को देखते हैं जो कि अभी शियाओ के घर से लौट रहा था। वो अभी किसी से फोन पर बात कर रहा था, लेकिन तभी वो पीछे मुड़कर देखता है तो वहाँ शियाओ था जो कि उसे बाय कह रहा था। लेकिन शियाओ को अभी अंदर ही अंदर लग रहा था कि डॉक्टर उस पहले वाले डॉक्टर से बहुत ज्यादा अजीब है। हालांकि अब उसकी आंटी उसे खाने के लिए बुलाती है। वो उससे पूछते हैं कि उस डॉक्टर ने क्या कहा, अब तुम ठीक तो हो, क्या तुम कल से कॉलेज जा पाओगे? जिस पर श्याओ कहता है कि हाँ, उन्होंने कहा कि अब मैं कॉलेज जा सकता हूँ। हालांकि श्याओ की आंखें अभी पूरी तरह से ठीक नहीं है, मतलब उसने तब से अपनी आंखें नहीं खोली, लेकिन फिर भी अब उसे पहले से अब ज्यादा अच्छा फील होता है और ना ही अब वो पहले की तरह अजीब बातें करता है। श्याओ कहता है कि नहीं, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, कल से मेरी न्यू लाइफ चालू होने वाली है और मैं जानता हूँ कि कोई मुझे परेशान नहीं करेगा। अब इस पर उसकी आंटी मान जाती है और उसके बाद वो खाना शुरू करते हैं। बाद में खाने के बाद अब श्याओ अपने कमरे में आता है, जहाँ गेट लगाकर वो अपनी आंखों पर पट्टी हटा रहा था। वो कह रहा था कि आंटी मुझे माफ करना, डॉक्टर ने कहा कि मेरी आंखें ठीक है और अब मुझे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों को सच नहीं बता सकता। वो कहता है कि जो इंसिडेंट हुआ था उसके बाद से उसके अंदर एक डर बैठ चुका है, उसके अंदर इस दुनिया को लेकर कई सारे सवाल हैं। वो बोलता है कि आखिर मेरी ही आंखें इस तरह से क्यों जलाई गई और फिर आगे जाने के बाद भी मैं हर चीज को देख और सेंस कैसे कर पाता हूँ। वो कहता है कि जो डॉक्टर आया था, डॉक्टर ली, उसके पास जो कॉपी थी उसमें वो सवाल नहीं थे जो वो शियाओ से पूछ रहा था। वो बोलता है कि डॉक्टर ली सिंपल आदमी नहीं है, इसलिए मैंने उन्हें सच में नहीं बताया। असल में शियाओ ने तब कहा था कि उसे वो नॉर्मल ड्रीम दिखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। वो उसी दिन से सेम ड्रीम रोज देख रहा है, जिसे देख देख कर वो थक चुका है। उसे अपने सपने में हमेशा एक बड़ा सा गेट दिखाई देता है जहाँ एक बड़ा सा स्टैचू है और साथ ही इस पूरी जगह में सेम उसी तरह से फॉग फैली हुई है जैसे इस वर्ल्ड में फॉग फैली थी। हालांकि शियाओ डरता है, इस वजह से वो उस गेट को ओपन नहीं करता, लेकिन इतने दिनों में सेम सपना देख देख कर वो थक चुका है, इसलिए आज उसने फैसला किया कि भले ही इस गेट को खोलने के बाद जो भी हो वो उसे खोलेगा। वैसे इस गेट के ऊपर लिखा हुआ था कि ये एजलेम ऑफ गॉड है। हालांकि इसके बाद अब शियाओ उस गेट को नॉक करना शुरू करता है। वो जोर जोर से वहाँ बाहर लगे हुए लोहे की उस चीज को बजा रहा था, पर वो गेट ओपन हो इससे पहले ही सीन चेंज हो जाता है। हम अगले दिन का सीन देखते हैं जहाँ शियाओ के कॉलेज का पहला दिन था। वो कॉलेज पहुंचता है, वहाँ के बच्चे उसे देखकर हैरान थे और कह रहे थे कि क्या अब अंधे लोग भी हमारे साथ पढ़ाई करेंगे। हालांकि शियाओ अभी अपनी क्लास में पहुंचता है जहाँ उसकी मुलाकात वहाँ क्लास मॉनिटर और एक दूसरे लड़की के साथ होती है। ये उससे बहुत अच्छे से क्लास में ले जाते हैं और बैठाने के लिए जगह देते हैं, जहाँ एक दूसरा लड़का भी अपना नाम बताते हुए कह रहा था कि तुम्हें किसी भी चीज की मदद चाहिए हो तो तुम मुझसे कह सकते हो। असल में शियाओ की आंटी यहाँ आकर इन तीनों से बात करके गई थी। उन्होंने बताया कि शियाओ की आंखें थोड़ी सी कमजोर है, इसलिए ये उसकी मदद करे। साथ ही उन्होंने इन्हें कुछ एग्स भी दिए थे। अब ये जानने के बाद शियाओ भी अपनी आंटी के बारे में सोच रहा था। वो याद करता है कि कैसे बचपन से लेकर अभी तक उन्होंने सारा काम करते हुए घर को संभाल रखा है। शियाओ जानता है कि भले ही उसकी आंखें कमजोर है, लेकिन वो कहता है कि मैं अभी मेहनत करूंगा, जिसके बाद आपको कभी काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और हम सभी आराम से रहेंगे। वैसे इसके बाद टीचर हिस्ट्री पढ़ाना शुरू करती है और इसी तरह से पूरा दिन निकल जाता है। हालांकि अब घर लौटते वक्त उन्हें रात हो चुकी थी और अभी शियाओ के वो नए दोस्त उसे घर लेकर जा रहे थे। वैसे शियाओ उनसे कहता है कि वो अकेले घर जा सकता है, उन्हें उसके साथ जाने की जरूरत नहीं, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, हमने तुम्हारी आंटी से प्रॉमिस किया था कि हम तुम्हारा ख्याल रखेंगे, इसलिए तुम्हें चुपचाप चलना होगा। हालांकि अभी इन्हीं में से एक लड़का शियाओ से कह रहा था कि काश तुम्हारी आंखें जल्दी ठीक हो जाए, फिर तुम स्कूल ब्यूटीज को देख पाओगे।
अब इससे उसका क्या मतलब था ये हम समझ चुके हैं, लेकिन हमें ज्यादा समझने की जरूरत नहीं। वैसा भी यहाँ उनमें से जो तीसरा लड़का है उसके घर का रास्ता अलग है, इसी वजह से वो उन्हें इन्हें बाय कहकर जाने लगता है। और उसके बाद ये लोग भी यहाँ से फिर से आगे बढ़ने वाले थे, लेकिन तभी उसी लड़की जांग को एक अजीब सी स्मेल आती है और वो रुक जाती है। वो बाकियों को बता दी कि उसी समय उन सभी को भी वो अजीब सी स्मेल आनी शुरू हो गई थी। और तभी वो दूसरे रास्ते पर स्ट्रीट लैम्प में एक अजीब सी चीज देखते हैं जो चीज उन्हें की तरफ बढ़ रही थी। असल में वो एक डीमन था और इन्होंने पहली बार एक डीमन देखा है, इसलिए बहुत ज्यादा घबरा गए थे। हालांकि अब तभी उसी समय वो आदमी देखता है जो कि वहाँ उस दूसरी टीम के साथ था और डीमन को खत्म करने में थक गया था। इसका नाम कोंग है और ये भी मोबाइल गेम खेल रहा था, लेकिन तभी इसे हेडक्वार्टर से कॉल आता है और वहाँ चीफ बताता है कि जहाँ वो है उससे कुछ ही दूरी पर डीमंस की एनर्जी महसूस हुई है, उसे जल्द से जल्द वहाँ पहुँचना होगा क्योंकि वहाँ पर ह्यूमंस भी रहते हैं। हालांकि चीफ इंस्ट्रक्शन देते हैं। इसके बाद कोंग तुरंत ही कार लेकर वहाँ से आगे बढ़ गया था। तभी सीन चेंज होता है और हम यहाँ शियाओ और उसके दोस्तों को देखते हैं। अभी जो लड़का दूसरे रास्ते पर गया था वो अचानक ही डरते हुए इनकी तरफ भागता है और कहता है कि यहाँ से भागो, कोई चीज मेरे पीछे आ रही है। जिस दौरान वो सभी उस मॉन्स्टर का चेहरा देख लेते हैं और घबरा कर वहाँ से भागने लगते हैं। इस दौरान दूसरी तरफ गए उस लड़के ने यहाँ शियाओ को धक्का दे दिया था, जिस वजह से शियाओ नीचे गिर जाता है। हालांकि वो लोग देखते हैं कि जियांग अभी अपनी जगह पर ही खड़ी हुई है क्योंकि वो बहुत ज्यादा घबरा गई थी। वो लोग उसे बुलाते हैं लेकिन इसमें देर होती है, इसलिए वो लोग पहले ही निकल जाते हैं। यहाँ जियांग घबरा कर वहीं खड़ी रहती है। तभी वो मॉन्स्टर पर हमला करने वाला था, लेकिन उसी समय शियाओ एक रॉड लेकर जियांग के सामने आकर उस मॉन्स्टर को रोक लेता है और जियांग उसे भागने को कहता है। जब जियांग तुरंत ही वहां से भागने लगी थी और इधर वो मॉन्स्टर शियाओ से लड़ रहा था, शियाओ उसे पीछे हटाकर दूसरी डायरेक्शन में भागता है। वहाँ नीचे की तरफ सीढ़ियाँ थी। शियाओ जब वहाँ से उतर रहा था तो वो नीचे की तरफ गिर जाता है। ये देख वो डीमन उस पर हमला करने वाला, लेकिन शियाओ फिर से उठकर भागने लगता है। साथ ही वहाँ पर जो कचरे के बड़े बड़े डब्बे रखे हुए थे वो उन्हें रास्ते में अटका कर उस डीमन का रास्ता रोकने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उसके सामने एक दूसरा डीमन था। या शाओ दोनों तरफ से घिर चुका था। जिस दौरान हम वहाँ कॉन्ग को देखते हैं, उसने अभी कुछ अपार्टमेंट दूर से अपने ब्लड का इस्तेमाल करते हुए एक बैरियर क्रिएट कर दिया है, जिसमें ये पूरी जगह एक स्क्वायर में कैद हो चुकी है। तभी शेफ उसे इंस्ट्रक्शन देता है कि उसे जल्द से जल्द बैरियर के अंदर जाकर उन मॉन्स्टर्स को खत्म करना होगा, इससे पहले कि वो किसी मासूम की जान ले। अब तभी यहाँ हम देखते हैं कि उस डीमन ने शाओ पर हमला कर शाओ को नीचे गिरा दिया था और अभी वो उस पर छलांग लगाते हुए उसे खाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन शियाओ ने उसे अपने हाथों से रोक रखा था। वो उसे दूर हटाता है, लेकिन वो डीमन बहुत ज्यादा ताकतवर था। शियाओ अभी कह रहा था कि बचपन से ही मुझसे मेरी आंखें छीन ली गई, छत से गिरने की वजह से मेरे सर पर चोट लगी, जिसके बाद अब मुझे आधा पागल समझते हैं। आज मेरे स्कूल का पहला दिन था, लेकिन इस दिन मैं लगभग मरने वाला हूँ। मैंने सोचा था कि आज से मेरी नई लाइफ शुरू होने वाली है, लेकिन क्या सच में ये मेरा अंत है? अभी इन बातों को याद करते हुए शियाओ को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था। वो तुरंत उस आयरन रॉड को लेकर उस डीमन से लड़ने लगता है। यहाँ डीमन के हमले की वजह से शियाओ के आंखों पर जो पट्टी थी वो खुल चुकी थी। भले शियाओ इतना डरता है कि वो अपनी आंखें नहीं खोलेगा, लेकिन फिर भी बहुत तेजी से मूव करने की वजह से उसकी आंख हल्की हल्की खुल रही थी, जिनसे गोल्डन लाइट निकल रही थी। हालांकि सीन को यहाँ ज्यादा कूल बनाने के लिए हमें वो सेम डोर दिखाया जाता है जो कि शियाओ के सपने में वो देखता है, जहाँ पिछली रात शियाओ ने उस डोर को नॉक करने की कोशिश की थी। शियाओ जैसे जैसे वहाँ सपने में डोर नॉक कर रहा था, यहाँ वैसे वैसे वो उस डीमन को पीट रहा था। वो पहले उस डीमन को वहाँ से मार कर दूर हटाता है, लेकिन इतने में ही दूसरा डीमन उस पर हमला कर देता है। यहाँ उन डीमन के हमले की वजह से शियाओ अपना बैलेंस खो चुका था, जिस वजह से एक डीमन ने उसके कंधे पर काट तक लिया था। पर शियाओ कैसे भी कर खुद को छुड़ाता है और फिर से उन डीमंस को मारने लगता है। यहाँ से भागने का कोई फायदा नहीं था, क्योंकि अब वहाँ डीमंस बढ़ते जा रहे थे। तुरंत ही दो और डीमन वहाँ आते हैं और वो सभी शियाओ को पकड़ लेते हैं। अभी वो शियाओ का सर दबाने की कोशिश कर रहे थे जिससे वो मारा जाए, लेकिन उसी समय ड्रीम में वो गेट ओपन होता है। उस गेट की ओपन होने का मतलब यहाँ शियाओ की आंख ओपन हो चुकी थी। उसकी आंख से एक लेजर लाइट निकलती है और उससे जो एनर्जी निकल रही थी वो सीधा आसमान की तरफ जा रही है। यहाँ से देखने के बाद सिटी के लोग बहुत ज्यादा हैरान लग रहे थे। वहाँ दूसरी तरफ वो डीमन हंटर्स भी इस एनर्जी को देखते हैं, वो भी अभी हैरान थे और कह रहे थे कि ये किस तरह का मॉन्स्टर है। लेकिन तभी उनका चीफ उनसे कहता है कि ये किसी मॉन्स्टर की एनर्जी नहीं है, ये डिवाइन एनर्जी है और मुझे नहीं लगता कि एक जिसकी भी एनर्जी है वो हमारा दुश्मन है। वैसे जितनी देर वो एनर्जी निकल रही थी उतनी देर आसमान से ग्रेविटेशनल फोर्स इन डीमंस को रोके रखता है और शियाओ वहाँ उस दरवाजे को ओपन होता हुआ देखता है। वहाँ सामने एक जगह थी, हालांकि उस जगह को वो पूरी तरह से देखे इससे पहले ही वो नॉर्मल हो चुका था। बस फर्क ये था कि अब वो अपनी आंखों से देख पा रहा था और तभी वो डीमन उस पर हमला करने लगते हैं, जिस दौरान उसकी आंखें फिर से गोल्डन कलर में ग्लो होती हैं और उसे हर चीज स्लो मोशन में दिखने लगती है, जिसके साथ साथ उसके स्ट्रेंथ भी बहुत बढ़ती जा रही थी। वो धीरे से अटैक करते हुए उन डीमंस को दूर हटा रहा था और फिर वो कहता है कि अभी लड़ाई बराबर की होगी और फिर एक बहुत ही कूल म्यूजिक के साथ उनके बीच लड़ाई शुरू होती है। इस लड़ाई को देखने में तो बहुत मजा आता है। वैसे अब लड़ाई को क्या ही explain किया जा सकता है, इसलिए हम कमेंट सेक्शन में सीरीज का नाम दे देंगे, आप वहां से जाकर इसके फर्स्ट एपिसोड को एपिसोड का एंड जरूर देखना। हालांकि अभी शियाओ हालांकि अभी सिर्फ शियाओ ही नहीं था जो इन डीमन से फाइट कर रहा था, वहां दूसरी तरफ कॉन्ग भी पहुंच चुका था और वो भी डीमंस को हरा रहा था और अभी इनमें सिर्फ एक दो रास्ते का ही डिफरेंट था। तभी कॉन्ग हमला करते हुए एक डीमन को मारता है और दूसरे रास्ते पर बढ़ते हुए आता है। यहाँ वो बहुत ही कूल तरीके से एंट्री लेता है और शियाओ से कहता है कि ये कूल था ना, जिस पर शियाओ कहता है कि हाँ थोड़ा सा। वैसे इसके बाद शियाओ वहां से चला गया था और तभी सीन चेंज होता है। हमें एक मिस्टीरियस ऑर्गेनाइजेशन को दिखाया जाता है। यहाँ अभी तीन बड़े बड़े स्टैचू भी थे जो कि शायद गॉड के ही स्टैचू है। अभी इस मिस्टीरियस ऑर्गेनाइजेशन का हेड यहाँ बाकियों को बताता है कि कुछ ही टाइम पहले एक और गॉड का एजेंट हमें मिला है, जो सुनकर सभी थोड़े से हैरान थे और खुश भी थे। तभी वो हेड बोलता है कि ये बात कहना थोड़ी सी मुश्किल है कि वो गॉड एक एजेंट है या खुद माइकल। अभी यहाँ माइकल का नाम सुनकर वो लोग बहुत ही ज्यादा हैरान हो चुके थे।
वैसे ज्यादा चीज तो समझ में नहीं आती, लेकिन इनके वर्ल्ड में कई सारे एंजल्स हैं और हमें और भी कई तरह के नाम सुनने मिलेंगे और सब कुछ हम धीरे धीरे समझेंगे। वैसे अब तभी हेड अपने एक साथी से कहता है कि उस लड़की का जल्द से जल्द पता लगाएं जिसके अंदर से वो खास डिवाइन एनर्जी महसूस हुई थी। और फिर उसके इतना कहते ही सीन चेंज होता है, जहां हम एक ट्रक ड्राइवर को देखते हैं। वो अभी एक ट्रक लेकर जा रहा था, तभी उसे कॉल आता है। कॉल पर जो भी था वो कहता है तुम कब तक पहुंचोगे, जिस पर वो ड्राइवर कहता है कि चिंता मत करो, मैं समय पर डिलीवरी कर दूंगा। साथ ही वो बोलता है कि क्या तुम डोज बढ़ाने के बारे में सोच रहे हो, जिसके बाद हमें पता चलता है कि उसके ट्रक में बहुत सारे डीमंस कैद है, लेकिन अभी ड्राइवर उन्हें यहाँ लेकर जा रहा है ये चीज हमें पता नहीं चलती, क्योंकि तभी सीन चेंज हो जाता है और हम वहाँ श्याओ के घर पर आते हैं। वो घर पहुंच चुका था। अभी वो अपने कपड़े लेकर यहाँ अपने कमरे की तरफ जाने लगता है। उसी दौरान जू यू वहाँ आता है और कहता है कि भाई तुम्हें बहुत देर हो गई। अभी श्याओ के कपड़ों पर खून लगा हुआ था, इसलिए श्याओ उसकी तरफ नहीं मुड़ता और वहाँ अपने कमरे की तरफ बढ़ते हुए कहता है कि हाँ कि मैं कुछ नए दोस्तों के साथ था। और इसके बाद वो कमरे में चला जाता है। अभी उसके भाई जियायु को ये चीज बहुत अजीब लगती है। साथ ही वहाँ उन, उनका डॉगी भी आ जाता है। जियायु उससे कहता है क्या तुम्हें भी भाई के कपड़ों से ब्लड की स्मेल आ रही है। वैसे यहाँ अब श्याओ ने गेट लगा लिया था, वो वहाँ बैठते हुए तुरंत ही सो जाता है। नींद में आज फिर वो उसी जगह पर आ चुका था जहाँ उसके सामने एजलिम का वो गेट, लेकिन फर्क ये था कि आज वो खुला हुआ है। श्याओ आगे बढ़ता है, वहाँ से बहुत ज्यादा लाइट निकल रही थी। हालांकि जब श्याओ अंदर जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाता है कि ये वही जगह है जहाँ बचपन से उसका इलाज चलते आ रहा है। असल में उस बड़े से घर से ऊपर से नीचे गिर जाने की वजह से वो लोग इसे आधे पागल कहते हैं, जिसकी वजह से श्याओ को मेंटल हॉस्पिटल में भी जाना पड़ा था। श्याओ कहता है कि ये पूरी जगह सेम वैसी ही है। हालांकि वो उस जगह को देखता है, वो उस मेंटल हॉस्पिटल के एक ऐसे कॉरिडोर में आता है जहाँ पर कई सारे कमरे थे, लेकिन ये जगह उसने पहले नहीं देखी थी। इन कमरों के आगे अलग अलग सिंबल्स लगे हुए हैं। श्याओ को देखकर ये चीज थोड़ी सी अजीब लगती है, लेकिन फिर वो उन कमरों को खोलने लगता है, लेकिन किसी का भी दरवाजा खुल नहीं रहा था। वो कहता है कि मैं भी पागल हूँ, ना जाने मैं क्या क्या सोचता हूँ। तब एक गेट पर जिस पर हाफ मून का साइन बना हुआ था, जैसे श्याओ उसे टच करता है तो वो वहाँ एक एनर्जी फैलती है और ये गेट खुल जाता है। श्याओ हैरान था, जैसे वो गेट ओपन करता है तो वो वहाँ सामने पानी के अंदर एक कुर्सी पर एक लेडी को बैठा हुआ देखता है। हालांकि श्याओ जैसे ही आगे बढ़ता है तो वो जगह अपने आप ही एक कमरे की तरह बदल जाती है। यहाँ पर सारी वो चीजें रखी हुई थी जो श्याओ ने बचपन में देखी थी। ये उन्हीं के लिए रहती हैं जिनका मानसिक संतुलन थोड़ा सा हिला हुआ रहता है। इसका मतलब उस लेडी की मेंटल स्थिति ठीक नहीं है। हालांकि अब श्याओ आगे बढ़ रहा था, अभी वो लेडी बिल्कुल चुपचाप थी और फिर वो उसके पास आकर हेलो कहता है, लेकिन वो लेडी कोई जवाब नहीं देती। श्याओ उससे पूछता है कि आप ठीक तो हैं, जिसके बाद अचानक से वो लेडी हैरान हो जाती है। इससे श्याओ भी डर चुका था। हालांकि श्याओ याद करता है कि उसने ऐसी सेम लेडी ग्रीक माइथोलॉजी में देखी थी, गॉड्स की मदर है, लेकिन श्याओ को नहीं पता कि ये बात सच है कि नहीं। हालांकि तभी वो लेडी अचानक से श्याओ को देखते हुए कहने लगती है कि तुम आ ही गए। वो श्याओ को अपना बेटा कह रही थी, जो सुनकर श्याओ हैरान था।
तभी वो लेडी उसकी तरफ भागती है। शाओ थोड़ा सा पीछे हटता है, लेकिन असल में वो लेडी उसकी तरफ नहीं बल्कि वही रखी एक पॉट की तरफ भाग रही थी। वो उसे उठाते हुए कहती कि आखिर तुम आ ही गए। हालांकि शाओ इस चीज में समझ जाता है कि उस लेडी की हालत बहुत ज्यादा खराब है। वैसे इसके बाद अभी आप कौन के पास आते हैं। अभी उसके साथी उससे कह रहे थे कि जब तुम्हें पता था कि वो लड़का कुछ खास है तो तुमने उसे जाने क्यों दिया। कौन कहता है कि मुझे लगा नहीं था, लेकिन चिंता मत करो, वो कोई कॉलेज स्टूडेंट था, मैं कल उसी कॉलेज के पास जाऊंगा और उसका पता लगाऊंगा। और फिर वो अगले दिन वहाँ कॉलेज के बाहर पहुंच चुका था। वो अभी इंतजार कर रहा था कि कब उसे श्याओ दिखे, लेकिन तभी उसे एक छोटा सा रोता हुआ बच्चा दिखता है और वो उसकी मदद करने लगता है। इस तरफ श्याओ अभी स्कूल से स्कूल आने से पहले एक साइकियाट्रिस्ट के पास गया था जो कि दिमाग का इलाज करते हैं। वो उसे जाकर उसे सारी बात बताता है, लेकिन थोड़ा घुमा कर वो कहता है कि उसकी फ्रेंड की मदर है और उनकी हालत बहुत खराब है, वो यहाँ नहीं आ सकती। और साथ ही वो उन्हें सारी बात समझाता है। जिसके बाद साइकियाट्रिस्ट ने उनसे कहा था कि उनके दिमाग की हालत सच में खराब है, तुम्हें उन्हें दवाई देनी होगी, लेकिन साथ ही तुम्हें साइकोलॉजिकली भी उन्हें वैसा ही फील कराना होगा जैसा वो अभी अपने इमेजिनरी वर्ल्ड में फील कर रही हैं। डॉक्टर कहते हैं कि सीधी बात है, इससे ये गारंटी नहीं दी जा सकती कि वो ठीक हो जाएगी, लेकिन उन्हें अच्छा फील होगा। अब शियाओ बात मान जाता है, जो दवाइयाँ डॉक्टर ने लिखी थी वो ले लेता है और बाद में कॉलेज जाकर अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करता है। वैसे साइकियाट्रिस्ट का टाइम और कॉलेज का टाइम देखकर लगभग उसे पाँच सात घंटे बीत चुके थे, लेकिन फिर भी कॉन्ग वहाँ बाहर अभी शियाओ का इंतजार कर रहा था। उस दौरान वो कई लोगों की वहाँ मदद भी करता है और ड्राइंग बनाकर लोगों से पूछता है कि क्या उसने इस तरह का लड़का कोई देखा है, लेकिन उसकी ड्राइंग बहुत खराब थी और उसे देखकर भी लोग डर रहे थे, इसलिए कोई उसे कुछ नहीं बताता। हालांकि तभी उसे कॉल आता है वो शेफ का, जो कि कह रहा था कि उसे बाकी चीज छोड़कर शियाओ को ढूंढने पर फोकस करना चाहिए, जिस पर कॉन्ग कहता है कि चिंता मत कीजिए, मैं आज का दिन खत्म होने तक उसका पता लगा लूंगा। वैसे इस तरह शियाओ कॉलेज में नहीं था, बल्कि वो अपने उस ड्रीम में वही वही उस मेंटल हॉस्पिटल में आ चुका था, जहां वो उस लेडी को वही दवाई देता जो कि डॉक्टर ने बताई थी। इस दवाई को खाकर अभी वो लेडी अपने बेटे यानी कि उस पॉट से कह रही थी कि चिंता मत करो, तुम्हारा भाई जल्दी लौट कर आएगा। इतना कहते हुए वो रोने लगती है और कहती है कि ना जाने वो हमें छोड़कर क्यों गया। श्याओ को ये चीज समझ में नहीं आती, लेकिन उसे डॉक्टर की कही हुई वो बात जरूर याद आती है कि जैसे ये लेडी इमेजिन कर रही है श्याओ को वैसा ही कर कर इसे अच्छा फील कराना है। इसलिए वो धीरे धीरे उसके कान में कहता है कि मदर मैं लौट आया हूँ, जो सुनकर वो लेडी हैरान हो जाती है और श्याओ को हग करने लगती है। वो कहते हैं कि तुम अब तक कहाँ थे। उसी समय श्याओ के माइंड में एक गोल्डन लाइट ग्लो करती है और उसके सामने कई सारे वर्ड लिखे आते हैं। श्याओ को बताया जाता है कि उसे कुछ डिवाइन पावर्स मिली है क्योंकि उसने उस लेडी को तीन परसेंट मेंटली हील कर दिया है। वैसे अब हम श्याओ को रियल वर्ल्ड में देखते हैं, जहां वो डिवाइन पावर उसे पहले सब चीजें बता रही थी, वही उसे भी बताती है कि श्याओ की पावर्स रात में एक्टिवेट होगी। हालांकि इससे उसे दिन में बहुत फायदा मिलेगा, लेकिन रात के टाइम उसकी स्पीड स्ट्रेंथ बाकी अर्थ पर रहने वाले क्रिएचर्स से कई ज्यादा गुना बढ़ जाएगी। और अभी श्याओ इस चीज को चेक कर रहा था, उसकी स्पीड इतनी ज्यादा तेज हो चुकी थी कि ऐसा लग रहा था जैसे वो उड़ रहा हो। और साथ ही वो डिवाइन पावर उसे ये भी बताती है कि श्याओ रात के टाइम दूसरे एक एनिमल से कम्युनिकेट भी कर पाएगा। श्याओ को इतनी सारी पावर मिलने के बाद मजा ही आ गया था। वो अभी पूरी सिटी में घूम रहा था और हर बिल्डिंग पर चढ़कर, हालांकि फिर भी वो एक जगह पर रुकता है जहाँ वो कहता है कि टोटल सिक्स तरह के गॉड्स हैं जिन्हें मुझे मेंटली ठीक करना है और उससे मुझे एबिलिटी मिलेगी। शाओ जानता था कि बाकी जो दरवाजे बंद है वो तभी खुलेंगे जब वो पहले गॉड को ठीक कर देगा और उसे इंतजार है कि वो दरवाजे कब खुले, क्योंकि शियाओ को जो पावर मिली है वो सिर्फ एक गॉड के थ्री परसेंट ठीक होने के बाद मिली है, इसलिए वो बाकी पावर के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। हालांकि अब तभी वो एक चमगादड़ वहाँ आता है और वो अपनी लैंग्वेज में शियाओ को कुछ बताने की कोशिश कर रहा था। अब वो हमें तो नहीं समझ आता, लेकिन शियाओ समझ जाता है और उसके पीछे चला जाता है। वहाँ दूसरी तरफ वो ट्रक जिसे हमने अभी कुछ देर पहले देखा था, जो कि अपने साथ बहुत सारे डीमंस लेके जा रहा था, उसके ड्राइवर को नेचर की दूसरी नंबर वाली कॉल आती है, इसलिए वो वहाँ से चला जाता है। जिस दौरान शियाओ अभी उसके ट्रक के पास आ चुका था, वो चमगादड़ यहाँ से उड़ जाता है, लेकिन तभी शियाओ को उस ट्रक के अंदर से कुछ आवाज सुनाई देती है, क्योंकि वो डीमन बेकाबू होकर उस ट्रक को पीट रहे थे। शियाओ इस पर हाथ लगाते। वैसे अब कुछ देर में वो ड्राइवर वहाँ लौट कर आता है तो वो शियाओ को वहाँ देख, अभी इतनी रात को इस तरह से किसी को देखकर थोड़ा सा शक जरूर होगा, इसलिए वो ड्राइवर कहता है कि क्या तुम नाइट वॉचर हो। शियाओ को नाइट वॉचर का मतलब नहीं पता था, लेकिन उस ड्राइवर को पूरा यकीन था कि शियाओ नाइट वॉचर ही है। शायद ही नाइट वॉचर इस ग्रुप को कहते हैं जिस ग्रुप ने पहले कुछ डीमंस खत्म किए थे, जिसके अंदर से एक ईविल एनर्जी निकल रही थी। तभी वो ड्राइवर तभी वो ट्रक तोड़कर सारे डीमंस बाहर आ जाते हैं। यहाँ वो ड्राइवर पर हमला नहीं कर रहे थे, बल्कि वो शियाओ पर हमला कर रहे थे, जिसके बाद शियाओ उनसे लड़ने लगता है। शियाओ की स्पीड बहुत ज्यादा तेज थी, इसलिए वो बहुत आराम से उन डीमंस को मारते जा रहा था, जो देखकर वो ड्राइवर भी हैरान था। वैसे इसके बाद वो ड्राइवर वहीं लगे कंटेनर्स की चेन को डिस्ट्रॉय करते हुए कुछ कंटेनर्स शियाओ के ऊपर गिराने की कोशिश करता है, लेकिन अपनी स्पीड की वजह से शियाओ उन्हें डोज करते हुए जा रहा था। शियाओ जानता था कि डीमंस सिर्फ उसके दुश्मन नहीं है, बल्कि वो ड्राइवर भी है, इसलिए डीमंस को मारने के बाद वो वहाँ उस ड्राइवर पर भी हमला करता है और उसे वहाँ से दूर फेंकने के बाद बाकी बची हुई डीमंस को भी एक ही अटैक में खत्म कर देता है। हालांकि इसके बाद अब वो ड्राइवर के पास आकर नाइट वॉचर का मतलब पूछने वाला था, लेकिन वो देखता है कि ड्राइवर तो ऑलरेडी बेहोश है। शियाओ जानता था कि वो यहाँ नहीं रुक सकता क्योंकि जल्दी यहाँ पर भीड़ आने वाली है, इसलिए वो प्रॉब्लम क्रिएट करने की बजाय वहाँ से निकलना ही सही समझता है। अभी वो एक बिल्डिंग पर था जहाँ वो उस ड्राइवर की कई बातें को सोच रहा था। हालांकि वो देखता है कि अब सुबह होने वाली है, इसलिए उसे जल्द से जल्द घर लौटना होगा। वो वहाँ से आगे बढ़ता है, लेकिन सुबह लगभग हो चुकी थी, जिस वजह से उसकी पावर काम करना बंद कर देती है और वो उस बिल्डिंग से नीचे गिर जाता है। लेकिन किस्मत से नीचे कॉन्ग खड़ा हुआ था, जो कि पर, परेशान था क्योंकि उसे अभी तक शियाओ नहीं मिला था। लेकिन इतने में शियाओ उसकी गोद में आकर गिरता है। हालांकि अभी वो दो सेकंड कॉन्ग को ये रियलाइज करने में लगते हैं कि वो शियाओ ही है। जैसे वो ये चीज रियलाइज करता है तो वो तुरंत अपने मुंह से सिगरेट फेंकते हुए कहता है कि मैं तुम्हें ढूंढने के लिए अपना सारा दिन बर्बाद कर चुका हूँ, तुम्हें पता है कि मैंने कितना सुना है, आखिर अब तुम मुझे मिले। और इसके बाद वो शियाओ को उठाकर वहाँ से ले जाने लगा था। शियाओ कहता है कि आप मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो, लेकिन कॉन्ग कहता है कि चुप रहो, हम यहाँ बात नहीं कर सकते। इसके बाद अब वो उसे एक होटल में लेकर आया था। ऐसी होटल में प्लीज आप बिल्कुल भी मत जाइएगा। वो होटल का एक कमरा बुक करता है और वहाँ आता है। कॉन्ग ने इस तरह की जगह इसलिए चुनी थी जिससे कि कोई उनकी बात पर ध्यान ना दे। यहाँ कोंग शाओ से कहते हैं कि आखिर गॉड ने तुम्हें क्यों चुना और उन्होंने तुमसे क्या कहा और तुम्हें क्या एबिलिटी दी। शाओ कहता है कि आपको मुझसे सच में बहुत ज्यादा सवाल पूछने हैं। अब वो वहीं खड़े हुए घोड़े पर बैठता है और कहता है कि पहले आप मुझे बताइए कि क्या गॉड सच में एग्जिस्ट करते हैं। ये सुनकर कौन कहता है कि हाँ बिल्कुल गॉड एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन सब गॉड्स नहीं। इसके बाद अब वो वहाँ थोड़ी सी लंबी स्टोरी बताता है। वो कहता है कि 1920 यानी कि आज से 100 साल पहले फॉग पूरी दुनिया में फैलना शुरू हुई थी। वो कहता है कि तब उस टाइम पर माइकल नाम के गॉड ने एक वोल्केनो पर हमला किया था और वोल्केनो को बीच से काटा था। शायद इसका रीजन शायद ये था कि उस वोल्केनो के अंदर एक दूसरा एंजल गॉड था जिसे वो लूसीफर कहा करते थे। शाओ कहता है कि ये कहानी तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इस पर कॉन्ग कहता है कि बिल्कुल आगे की और भी इंटरेस्टिंग होने वाली है। वो बोलते हैं कि ये चीज पता चलने के बाद दो साल तक हमने किसी चीज पर काम किया, हमें गॉड के कई सारे सबूत मिले थे, जिसके बाद ह्यूमैनिटी ने हार नहीं मानी और वो सौ साल तक अपनी रिसर्च को जारी रखते रहे। वो कहते हैं कि हमने हर एक रिलीजन और हर एक चीज में छान लिया था, हमें दुनिया भर में हर जगह के गॉड मिल चुके हैं, लेकिन सिर्फ डाक्सिया जिस जगह पर हम रहते हैं और जहाँ वो फॉग नहीं फैला, सिर्फ उस जगह का गॉड हमें नहीं मिला। ये सुनकर श्याओ कहता है कि ऐसा क्यों, जिस पर कॉन्ग कहता है कि ये चीज किसी को भी नहीं पता, क्योंकि हम ये भी नहीं कह सकते कि यहाँ गॉड डिसअपेयर हुआ है, क्योंकि हमें उसके कुछ सबूत नहीं मिले, लेकिन ये बात पक्की है कि कुछ बड़ा होने वाला है। हालांकि तभी श्याओ उसके पास आता है और कहता है कि क्या मैं एक चीज पूछ सकता हूँ, जिस पर कॉन्ग कहता है कि बिल्कुल। श्याओ पूछता है कि क्या उसकी मेंटल हेल्थ ठीक है। सिंपल सी बात है, इन बातों पर कोई यकीन नहीं करेगा, लेकिन क्या पता श्याओ ने सच में इन बातों पर यकीन कर लिया हो, क्योंकि उस श्याओ का रिएक्शन देखने से पहले सीन चेंज हो चुका था और हम वापस से उस ट्रक ड्राइवर के पास आते हैं। श्याओ तब वहां से चला तो गया था, लेकिन वो उस ट्रक ड्राइवर को बांध कर गया था। और फिर अब जब वो डीमन हंटर ग्रुप का एक आदमी वहां पहुंचता है तो ड्राइवर उसे देखकर कहने लगता है कि अब एक और नाइट वॉचर यहाँ आ गया है। अभी वो ड्राइवर बहुत ज्यादा डरा हुआ था। हालांकि इसके बाद वो डीमन हंटर ग्रुप का मेंबर किसी को कॉल कर बताता है कि जिसकी हमें तलाश है वो यहाँ आया था और उसने अकेले ही सारे डीमंस को खत्म कर दिया। ये सुनने के बाद सभी लोग बहुत ज्यादा हैरान थे। बाद में वो आदमी किसी और को भी कॉल लगाता है, लेकिन वो आदमी कॉल की उठाए इससे पहले ये पार्ट यहीं पर एंड हो जाता है। अगर आपको ये सीरीज अच्छी लगी हो तो ही हम इसे कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि वैसे भी हम टू डी एनिमेशन अपलोड करते हैं।